दोस्तों, हम बात कर रहे थे क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर। हमारे ऑलरेडी बहुत सारे लेक्चर क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर प्रैक्टिकल थ्योरिकल वीडियोस हमने बता दिए हैं आपको, लेक्चर हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें कि हमारा अभी पिछला जो क्लास हुआ था वो LJ chart के ऊपर हुआ था। क्वालिटी कंट्रोल क्यों ज़रूरी है हमने बात कर लिया है। आपके लेबोरेटरीज़ के टेस्ट की रिपोर्ट जो जनरेट आप करते हैं वो एक्यूरेट होना चाहिए, बेस्ट होना चाहिए, इसलिए हम इस ये सारे क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर काम करते हैं। समझ आया इतना? तो अब हम जब LJ chart बनाना सीख लिए हैं तो LJ chart बनाने से केवल फ़ायदा हमें नहीं होने वाला है। LJ chart के ऊपर इस Westgard Rule को हमें अप्लाई करना पड़ेगा, जिससे हमें ये मालूम चलेगा, इस Westgard Rule को जब हम अप्लाई करेंगे इस LJ chart पर तो हमें ये चीज़ मालूम चलेगा कि जो इसमें रूल होते हैं वो कौन सा रूल इसमें वॉयलेट हो रहा है, और जब वो होगा तो उससे हम पता लगाएंगे कि हाँ, हमारा एनालाइज़र या मशीन जो है जिस पर हमने कंट्रोल रन किए हैं और उसमें LJ chart और Westgard Rule को अप्लाई करेंगे, तब हमें पता चल जाएगा कि हाँ, अगर ये रूल उसमें वायलेट हो रहा है, वायलेशन हो रहा है उस रूल का, तो हम इससे पता लगा लेंगे कि हाँ, हमारा एनालाइज़र गलत डायरेक्शन पे जा रहा है, कुछ एरर्स आ रहे हैं, कुछ मिस्टेक्स हो रहा है कहीं ना कहीं, तो उसको हम आइडेंटिफाई करेंगे, आइडेंटिफाई करके उसको रिजॉल्व करेंगे, करेक्ट करेंगे। उसके बाद हम उस एनालाइज़र पर टेस्ट परफॉर्म करेंगे, तब हमारा टेस्ट एक्यूरेट आएगा। अगर हमें मालूम ही नहीं चलेगा हमारा एनालाइज़र मिस्टेक कर रहा है और आप दनादन टेस्ट लगाए जा रहे हैं उस एनालाइज़र पे, तो आपकी रिपोर्ट तो पूरे के पूरे फॉल्स रिपोर्ट आएंगे, गलत रिपोर्ट आएंगे। समझ आ रहा है? तो एट the and क्या है, पेशेंट का ट्रीटमेंट गलत हो जाएगा। अगर एक गलत रिपोर्ट आपका एनालाइज़र रिलीज कर दिया किसी भी पर्टिकुलर टेस्ट का, तो उसके अकॉर्डिंग पेशेंट का ट्रीटमेंट भी गलत हो जाएगा। इसीलिए हर एनालाइज़र पर जब भी हम टेस्ट परफॉर्म करते हैं उसका कंट्रोल लगाना बहुत ज़रूरी है। कंट्रोल लगा देने मात्र से कुछ नहीं होता है। आपको LJ chart, अब जैसे कि मैं पहले ही बता दिया था, आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि ऑटोमेटिक मशीन एनालाइज़र जो आजकल आ रहे हैं उसमें सारा चीज़ ये इतना तामझाम आपको करना नहीं रहता, केवल आपको समझना रहता है और रीड करना रहता है। वही चीज़ हम लेक्चर में आपको समझाने वाले हैं। सारी चीज़ें आपको एनालाइज़र पे स्क्रीन पर आपको देखने को मिल जाता है कि आपका Westgard Rule कौन सा वायलेशन हो रहा है, ठीक है। कलर कोड से उसमें इंडिकेशन दे देता है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर आपको इमेज दिखाई दे रहा होगा जो हम अपने एनालाइज़र से लेकर के आपको दिखा रहे हैं। समझ आ रहा है? सारा की चीज़ आपको वो बना करके, LJ chart बना करके और ये Westgard Rule को पूरा इंडिकेट करके, ग्राफ बना करके सब चीज़ें आपको दिखा देता है सामने स्क्रीन पर। केवल आपको उसको समझना रहता है। इतना समझ में आ रहा है? तो समझना बहुत ज़रूरी है। समझना क्या क्या ज़रूरी है वो हम आज यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो कुछ जो इम्पोर्टेंट इस Westgard Rule में है वो चीज़ें हम आपको बताएंगे, ठीक है। सबसे पहले चीज़ तो इसमें वॉयलेशन जो होते हैं उन चीज़ों को समझ लेंगे। यहाँ पर दिए हैं वन टू एस One three S, two two S, four, R four S, four one S और टेन एक्स रूल, ठीक है। एक सेवन टी भी होता है लेकिन अक्सर वो देखने को नहीं मिलता है, इसलिए हम तो उतना ही चीज़ है, मैं, मैं बाकी यहाँ पर आपको समझा जरूर दूंगा। सेवन टी भी होता है एक, ठीक है, वो भी हम क्लियर कर देंगे आपको। लेकिन जो अक्सर देखने को मिलता है हमारे एक्सपीरियंस के हिसाब से, वो चीज़ें केवल हम इसमें एक्सप्लेन करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर जब आप देखते हैं वन टू एस लिखा हुआ है, तो यहाँ पर दो तरीके के नंबर आपको देखने को मिलता है। एक पहला जो नंबर है ये वाला, और एक ये दूसरा टू एस लिखा हुआ है। तो ये एक जो टू एस लिखा हुआ है ये सबस्क्रिप्ट नंबर इसको आप बोल सकते हैं, जो कि एक एक्चुअल में एक रूल होता है, ठीक है। और ये जो पहला जो नंबर यहाँ पर सामने आपको देखने को मिलता है, कितनी बार ये वाला रूल वॉयलेट हुआ है या वॉयलेंस हुआ है, उस चीज़ को ये वाला नंबर शो करता है। अगर वन लिखा है मतलब एक बार टू एस वाला रूल इसमें वॉयलेशन हुआ है ये बताता है। अब जैसे यहाँ पर टू लिखा है सब ऊपर पहले, है ना, मतलब दो बार टू एस वाला रूल इसमें वॉयलेशन हुआ है, ये इंडिकेट करता है। इतना आपको क्लियर समझ में आ गया जो चीज़ यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो ये दोनों चीज़ें आपको समझ में आ गया। तो LJ chart में हमने सीखा था कि LJ chart आपको बनाना कैसे है। सिंपल सा एक ग्राफ इस तरीके से बन जाता है। इसमें हमें मीन की वैल्यू निकालना रहता है, बीस रीडिंग हमें कंट्रोल का एटलीस्ट चाहिए ही चाहिए इसमें। तो अलग-अलग टाइम में या अलग-अलग डे में जब आप रन करते हैं कंट्रोल, तो बीस हमें कम से कम उसमें वैल्यूज़ मिलनी चाहिए कंट्रोल का। तो उसके अकॉर्डिंग ये आपका बनेगा, जिसके थ्रू आप मीन निकाल लेंगे और एसडी निकाल लेंगे। तो हमने बात कर लिया था उसमें, और ये मीन मैंने रेड कलर में दिया हुआ है, और मीन के आसपास यदि कंट्रोल आपका जाता है तो उसको अच्छा माना जाता है। लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम अभी आपको बताने वाले हैं, तो एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पर आपको हम वन टू एस रूल बता देते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमने बता दिया था आपको, जिन्होंने लेक्चर नहीं देखा है LJ chart का वो देखना, उसके बाद ये आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये मीन है, और जब हम कंट्रोल रन कर रहे हैं तब हमारी वैल्यू यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा। एक बार मीन के पास आया, ठीक है, फिर उसके बाद सीधे यह कहाँ चला गया, टू एस प्लस वाले पे, ठीक है, टू एस डी ये आपको देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर चला गया। तो यहाँ पर जब ये जाएगा, ये वैल्यू रेड कलर में मैंने दिखा दिया है आपको, टू एस डी के ऊपर चला गया है, तो इसको हम बोलेंगे वन टू एस। एक बार गया है तो वन, और कहाँ पर गया है टू एस डी, तो इसको हम वन टू एस रूल लिखेंगे। तो इसको हम एज ए वार्निंग रूल की तरह मानते हैं। किसकी तरह? वार्निंग रूल, मतलब आपको वार्निंग दे रहा है मशीन की कुछ गड़बड़ होने वाला है, कुछ ना कुछ एरर होने वाला है, तो उससे पहले आपको अलर्ट हो जाना है। जब आप दूसरी बार टेस्ट परफॉर्म करेंगे उससे पहले आप कंट्रोल रन करना है। अगर उसमें कुछ दिक्कत आ रहा है, कंट्रोल की वैल्यू इधर उधर हो रही, तो आपको समझ जाना है कि कुछ एनालाइजर पे मिस्टेक है, या फिर हमने बात किया है क्या क्या चीज़ें आपको देखना है। आज भी हम वो चीज़ें बताएंगे कैसे आपको करेक्टिव एक्शन लेना है। इतना आपको समझ में आ गया। ये आपका हो गया वन टू एस रूल, ठीक है। इस तरीके से ये आपका वार्निंग है, आप इसमें टेस्ट रन कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये प्लस वाला भी हो सकता है या माइनस वाला भी हो सकता है। माइनस टू एस डी आएगा तो नीचे की तरफ हमने ये बना दिया है आपको, इतना क्लियर हो गया। दूसरा है हमारा वन थ्री एस, मतलब एक बार थ्री एस का रूल वायलेट हो रहा है तो इसलिए one three S, three S ये वाला डायग्राम आप देखना, अब ये हो गया। यहाँ पर मीन के आसपास वैल्यू आ रहा था कंट्रोल का, तो इस तरीके से बना दिया और सीधा चला गया एक वैल्यू कहाँ पर, थ्री एस डी के ऊपर चला गया एक बार, ठीक है। इसलिए इसको बोलेंगे वन थ्री एस। क्या बोलेंगे, वन थ्री एस। तो थ्री एस को ही, थ्री एस डी को ही क्रॉस कर दिया इसमें, ये प्लस में हुआ है, ये माइनस में भी हो सकता है, ठीक है। तो हम एक ही बार समझ लेते हैं, ये प्लस में भी हो सकता है, माइनस में भी हो सकता है, तब भी हम उसको यही रूल अप्लाई करेंगे। ऐसा नहीं है कि प्लस में हो रहा है तभी हम अप्लाई करेंगे, नहीं। अगर ये माइनस में भी चला गया है, माइनस थ्री एस डी के पार, तब भी हम ये वाला रूल इसमें अप्लाई करेंगे। तो क्या हम इस, अगर ये वायलेट हो रहा है रूल, तो क्या हम इसमें टेस्ट परफॉर्म करेंगे? नहीं, ये रिजेक्शन रूल में आता है, इसको हम रिजेक्ट कर देंगे। मतलब अगर ऐसा देखने को मिलता है तो उस एनालाइजर पे हमें टेस्ट रन नहीं करना है, वो रिजेक्शन में आता है, आपको रिजेक्ट कर देना है और देखना है कहाँ पर गलती हो रहा है, कहाँ पर मिस्टेक हो रहा है, ठीक है। एनालाइजर को आपको ध्यान से देखना है, जैसे कि हम पहले ही बता दिए थे, कंट्रोल में मिस्टेक हो सकता है, ठीक है, एनालाइजर पे मिस्टेक हो सकता है, कैलिब्रेशन पे हो सकता है, ये सारी चीज़ें आपको देखना रहेगा, तो वो आपको देखना पड़ेगा, तब जा कर के आप इसको करेक्ट करेंगे। करेक्ट करने के बाद then आपको इसमें टेस्ट परफॉर्म करना रहेगा। तो इतना समझ में आ गया। दूसरा, तीसरा हम जल्दी से समझ लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है टू टू एस रूल। देखो ये कंपटीशन एग्जाम में आता है, लेक्चर आप कंप्लीट देखना, समझ में आएगा। इसी तरीके से एग्जाम में पूछा जाता है, ये वाइवा में भी पूछता है, इंटरव्यू में भी पूछा जाता है। इसलिए आप किसी एन ए बी एल लैब में अगर काम करने जाएंगे तो ये चीज़ें आपको आनी ही आनी चाहिए। एन ए बी एल केवल नहीं, आप किसी भी अपना पर्टिकुलर लैब में भी आप काम करते हैं, किसी भी लैब में, तो ये चीज़ फॉलो करना ही है। फॉलो करेंगे तभी आपकी रिपोर्ट जो है बिल्कुल एक्यूरेट आएगा। अब हम तीसरा बात कर लेते हैं टू टू एस। Two to S का मतलब कैसे हो जाएगा, आप लोगों को अब इतना समझ में आ गया। दो बार टू एस रूल इसमें वायलेशन हो रहा है। कितनी बार? दो बार। कौन सा? टू एस वाला। देखो यहां पर लिखा था वन टू एस, रूल इसमें वायलेस, वायलेट तो हो रहा था कौन सा, टू एस वाला, लेकिन कितनी बार, एक बार, तो इसको हम वार्निंग मान रहे थे। लेकिन यही रूल वायलेशन हो रहा है दो बार, देखिए यहाँ पर मीन के आसपास आ रहा है, ठीक है चलेगा, लेकिन दो बार कंटिन्यू, एक बार हो गया हमने वार्निंग मान लिया था, लेकिन दूसरी बार जब भी हमने देखा तब भी फिर से टू एस में ही आ रहा है, टू एस डी में आ रहा है, ये माइनस में भी हो सकता है प्लस में भी हो सकता है, ठीक है। तब हम इसको रिजेक्शन रूल मानेंगे, मतलब इसको हम रिजेक्ट कर देंगे, इसमें हम टेस्ट परफॉर्म नहीं करेंगे। एक बार था तब तो ठीक है चल जाता है, हमने वार्निंग माना, लेकिन दूसरी बार भी फिर से वही आया टू एस टू एस, ठीक है, तब हम इसको क्या मानेंगे, रिजेक्ट मानेंगे, इसमें हम टेस्ट परफॉर्म नहीं करेंगे। Then फिर इसको करेक्टिव एक्शन लेने की ज़रूरत है, उसके बाद then हम टेस्ट परफॉर्म करेंगे। अगले रूल की तरफ चलते हैं, R four S. R four S का मतलब क्या होता है, ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। वैल्यू ठीक ठाक आ रहा था, उसके बाद अचानक से हमारा क्या हो गया, प्लस में टू एस डी के ऊपर चला गया और सीधे आकर के माइनस टू एस डी, मतलब एक दो तीन चार, चार रूल को क्रॉस करके ये सीधे प्लस से माइनस में चला गया है, तो हम इसको बोलेंगे क्या, आर फोर एस रूल, ठीक है। तब भी ये रिजेक्शन के क्राइटेरिया में जाएगा और हम इसको रिजेक्ट करेंगे, इसमें टेस्ट परफॉर्म नहीं करेंगे, ठीक है। इतना समझ में आ गया होगा आपको, ये सारे हमारे कंप्लीट हो चुके हैं ऊपर के चार। अब हम समझ लेते हैं नीचे वाले फोर वन एस, ठीक है। देखो वन एस के आसपास, वन एस डी के आसपास आता है तब तो ठीक है, मान लेते हैं कि ठीक है अच्छा चल रहा है, एनालाइजर ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर जब आप देखते हैं four R sorry four one S दिया हुआ है, ठीक है, one S D four one S D दिया हुआ है, आप ये देख सकते हैं। तो फोर वैल्यू जो है किसके आसपास रहेगा, वन एस डी के आसपास रहेगा, किसके, वन एस डी के ऊपर रहेगा, तो ये भी आपका रिजेक्शन रूल में आ जाता है। फोर, ये देख रहे हैं आप वन एस डी यहाँ पर लाइन खिंचा हुआ है, तो वन एस डी के ऊपर आपके चार वैल्यू कंटिन्यू देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो इसमें सिस्टमिक एरर हो सकता है। थ्री वन एस होगा तो चलेगा, यहाँ पर अगर थ्री वन एस मतलब तीन वैल्यू आपका वन एस डी के ऊपर रहेगा तो चलेगा, आप टेस्ट परफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन ये चार बार रिपीट हो रहा है तो ये हम इसको सिस्टमिक एरर मानते हैं और इसमें टेस्ट रन नहीं करते हैं, ये भी आपके रिजेक्शन में आ जाता है। इतना समझ में आ गया आपको, ठीक है। अब हमारा बचता है टेन एक्स रूल। कौन सा वाला, टेन एक्स रूल। अब ये टेन एक्स रूल क्या होता है समझना ध्यान से। दस पॉइंट जो है मीन के एक ही साइड में आता है, ठीक है, कितने, दस पॉइंट्स। ये आप देख सकते हैं, इसमें आपको देखने को मिल रहा है, ये मीन का लाइन खिंचा हुआ है बीच में रेड कलर का, और एक ही साइड में आपके दस वैल्यू लगातार, वो किसी पर्टिकुलर रूल को वायलेट नहीं कर रहा है, लेकिन आप ये देखेंगे वन एस डी के टू एस डी के आसपास ही है, ये आप देख सकते हैं इस तरीके से देखने को मिलता है। मतलब ये मीन के एक साइड में दस पॉइंट्स आपको देखने को मिलेगा, तब हम कहेंगे ये टेन एक्स रूल वायलेट कर रहा है, इसका मतलब ये भी रिजेक्शन के दायरे में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद सेवेंटी है तो सेवेंटी वैल्यू क्या हो जाएगा, सेवन वैल्यू जो है एक ही डायरेक्शन में ग्राफ आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि मैं आपको समझा दूं यहाँ पर, जैसे कि इस तरीके से आने के बाद, ठीक है, आपको क्या दिखेगा यहाँ पर सीधे ये ग्राफ ऊपर की तरफ इस तरीके से जाता हुआ दिखेगा। ये तो मैंने बहुत ऊपर लेके चला गया, ठीक है, लेकिन आप समझना केवल समझाने के लिए इस तरीके से ये एक ट्रेंड देखने को मिलेगा इसमें, ठीक है, इस तरीके से। तो आप समझेंगे कि ये कहीं ना कहीं एनालाइज़र पे कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रहा है, ठीक है, एक ट्रेंड दिखा रहा है, वैल्यू जो है बढ़ता हुआ जाता है, सेवन वैल्यू आपको देखने को मिलेगा इस तरीके से, तब भी आपको ये रिजेक्ट करना है, मतलब रिजेक्शन के दायरे में आएगा। तो इतनी चीज़ें जो मैं आपको समझाया, क्या आपको समझ में आ गया है? नहीं आया है तो आप दोबारा रिपीट करके देखेंगे लेक्चर को, आपको समझ में आ जाएगा। बहुत आसान है, केवल आपको रीड करना रहेगा। मैंने जैसा कि बताया LJ chart और सारी चीज़ें अगर आप मैनुअल करते हैं तो आपको तो करने की ज़रूरत है, अगर आप नहीं करते हैं तब आपका जो ऑटोमेटिक एनालाइज़र है तो वो तो आपको सारी चीज़ें आपकी स्क्रीन पर देख देता है, ठीक है, अलार्म भी देता है, सारा चीज़ डायरेक्शन जब आप उसको पूरा डिटेल देखेंगे तो सारा चीज़ कौन सा रूल उसमें वायलेट कर रहा है वो तक वहाँ पर दिखा देता है। आप प्रिंट निकालेंगे, उसका प्रिंट निकाल के आप डॉक्यूमेंटेशन करते हैं एन ए बी एल के गाइडलाइन के अकॉर्डिंग, तो आपको सारी चीज़ें देखने को मिलता है। अभी आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, ये सारा चीज़ आपको समझना रहेगा। तो जितनी चीज़ें मैंने आपको ये समझाया है, क्या आपको समझ में आ गया है? आ गया है तो अच्छी बात है, video को आप लाइक कर दें, शेयर करें अपने दोस्तों में ताकि वो लोग भी देखें लेक्चर को और समझ सकें आसानी से, और इस रूल को फॉलो करें अपना दैनिक जीवन में। जब आप लैब में काम करते हैं तो बहुत ज़रूरी है पेशेंट के बिहाफ पे, और अपना जो एक स्टैंडर्ड होता है उसको भी बनाने के लिए, ताकि आप कॉन्फिडेंस हो सके कि हाँ हमारे लेबोरेटरीज़ में जो हम टेस्ट परफॉर्म करते हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट है, सही है, अच्छा है, ठीक है। वो कैसे पता चलेगा? जब आप इन चीज़ों को फॉलो करेंगे। तो आशा करता हूँ आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा, तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा video को शेयर करें। Thank you so much.